अगर ये वीडियो सामने नहीं आता तो शायद लोगों को इस घटना पर यकीन भी नहीं होता। वायरल क्लिप में एक छोटे से सांप को लड़की के कान के भीतर देखा जा सकता है। सांप भी काफी खतरनाक लग रहा है। गहरी नींद में कान में कीड़े या कॉकरोच का घुसना आम बात है, लेकिन अगर आपसे कहा जाए कि सोते वक्त एक लड़की के कान में सांप घुस गया है तो क्या आप यकीन करेंगे? आप माने या ना माने, लेकिन ये बात 16 आने सच है। इसका एक वीडियो भी इंटरनेट पर वायरल हो रहा है। अगर ये क्लिप सामने नहीं आती तो शायद लोगों को इस घटना का यकीन भी नहीं होता। वायरल क्लिप में एक छोटे से सांप को कान के भीतर देखा जा सकता है। ये वीडियो वाकई में रोंगटे खड़े कर देने वाला है, क्योंकि सांप बेहद खतरनाक दिखाई दे रहा है। हालांकि यह मामला कहां का है इसके बारे में कोई जानकारी नहीं है। जब लड़की को कान में सांप होने की बात पता चलती है तो वह घबराई हुई डॉक्टर के पास पहुंचती है, जहां इस घटना के बारे में जाकर डॉक्टर भी दंग रह जाते हैं। इसके बाद सांप को निकालने की तैयारी करने लगते हैं। वायरल क्लिप में आप देख सकते हैं कि लड़की के कान में घुसा सांप छोटा लेकिन बेहद खतरनाक लग रहा है। वहीं डॉक्टर चिमटे की मदद से सांप को निकालने की कोशिश कर रहा है। सोशल मीडिया के अलग-अलग प्लेटफॉर्म पर इस वीडियो को लोग तेजी से शेयर कर रहे हैं। इंस्टाग्राम पर शिल्पी रॉय 993 नाम के अकाउंट से वीडियो शेयर कर शिल्पा नाम की यूजर्स ने बड़े हैरत से लिखा है, कान में सांप चला गया। अब इस वीडियो को देखने के बाद लोग तरह-तरह की बातें कह रहे हैं। कोई कान से सांप को निकलने का इंतजार कह रहा है तो किसी का ये वीडियो फेक लग रहा है। लोग का कहना है कि अगर सांप घुसता तो उसकी पूंछ बाहर की ओर होती। ये कैसा सांप है जो उल्टे होकर कान के भीतर चला गया। खैर मामला जो कुछ भी हो, लेकिन ये वीडियो देखकर कईयों का हालत पतली हो गई है। लोग सोच में पड़ गए हैं कि क्या कान में कोई सांप भी घुस सकता है।